साइकिल के बाद एक परसेंट घट जाता है, मतलब पाँच हज़ार मिलियम पेयर की बैटरी है और हज़ार बारह। दोस्तों आज मुझे आपसे एक बात करना है। अक्सर दोस्तों हमारे मिड रेंज के फ़ोन में कोई भी अपडेट आता है और battery drain होता है तो आप लोग बहुत ही ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं कि ऐसा हो गया वैसा हो गया। जैसे Redmi Note 10 Pro में अगर नया अपडेट आया और battery drain वगैरह हो गया तो आप लोग बहुत बड़ा इशू बनाते हैं। लेकिन दोस्तों मेरा एक सवाल है, क्या लाख रुपये खर्चा कर कर अगर इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिले तो क्या होगा? अभी अभी दोस्तों नया अपडेट जो आया है iOS में दोस्तों 15.4 का, उसमें दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि जो जो डिवाइस में दोस्तों ये लिस्ट हुआ है, मतलब आईफोन के दोस्तों आईफोन 13, 12 और 11 में दोस्तों उसमें battery drain का इशू देखने को मिल रहा है। इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है, आपको क्या लगता है इस तरह का मामला दोस्तों फ्लैगशिप में हो रहा है तो आप कुछ कहेंगे? कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। मेरा नाम है Raza khan, आप देख रहे हैं TECH BOX। आज मॉर्निंग में कोई भी दोस्तों video नहीं आया क्योंकि होली भी है और कल शब बारात भी था, तो इस वजह से दोस्तों हमने video नहीं दिया आज मॉर्निंग में क्योंकि बहुत ही ज़्यादा थके हुए थे। अब बात करते हैं कल के poll की। हमने आपसे पूछा था दोस्तों कि आप जो रिचार्ज कराते हैं कौन सा प्लान ज़्यादा कराते हैं दोस्तों। वहां पर सबसे ज़्यादा जो वोट आया है 45% लोग जो है दोस्तों वन मंथ वाला प्लान कराते हैं और बाकी के दोस्तों 32% लोग ऐसे हैं जो तीन महीने का कराते हैं, जिसमें हम भी आते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों बहुत सारे अल्ट्रा लेजेंड भी है 10% जो एक साल का रिचार्ज कराते हैं। आप दोस्तों कितना का कराते हैं कमेंट में अपनी राय जरूर। तो चलिए दोस्तों पहली खबर की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों 11 अप्रैल को Yamaha अपना एक इलेक्ट्रिक स्कूटर या बाइक कुछ भी दोस्तों लॉन्च कर सकता है इंडिया में, जो 80 किलोमीटर का दोस्तों आपको देगा रेंज वगैरह सिंगल चार्ज में। और ये दोस्तों 110 सीसी का होने वाला है। मुझे लग रहा है स्कूटी होगा, आपको क्या लग रहा है और इसकी प्राइस कितना जाएगा दोस्तों कमेंट में अपनी राय जरूर दी। चलिए दोस्तों बात करते हैं आप गूगल की। गूगल दोस्तों एक मिनी एलईडी पे काम कर रहा है जो दोस्तों आपके एआर ग्लास वगैरह में आएगा और गूगल भी अपना एआर ग्लास लॉन्च कर सकता है। लेकिन दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज इनहेंस देखने को मिलेगा, लेकिन ये मिनी एलईडी में आप दोस्तों चश्मा पहनकर क्या देखना चाहेंगे समझ रहे हैं आप, कमेंट में जरूर बताइए। वहीं दोस्तों गूगल की बात हो रही है तो एंड्रॉइड ऑटो में एक नया तरह का टूल्स आ गया है, जिसके हिसाब से दोस्तों जो कार वगैरह में म्यूजिक सिस्टम होता है जहां पर गूगल का दोस्तों यूज किया जाता है एंड्रॉइड वगैरह जो रहता है, उसमें क्या होता है कि कभी-कभी डेटा केबल दोस्तों खराब लग जाता है और हम टेंशन में रहते हैं कि क्यों नहीं चल रहा हमारा सॉन्ग वगैरह कोई क्यों नहीं चल रहा या कुछ भी ऐसा फ़ोन में बात नहीं हो रहा। तो दोस्तों उस टूल्स के मदद से आप जान पाएंगे कि आपका जो वायर है, केबल है दोस्तों, वो सही है या नहीं, जो ऑक्स केबल होता है। इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है। आप दोस्तों इस पर बिलीव रखते हैं ये टूल्स के लिए, कमेंट में अपनी राय ज़रूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं अगली खबर की। दोस्तों आप में से कितने लोग यूपीआई पेमेंट करते हैं? अगर करते हैं दोस्तों तो आप लोगों के लिए एक नई खबर है। अगर आपका सस्ता फ़ोन भी है दोस्तों, जैसे मैंने पहले बताया था कि यूपीआई का यूपीआई 123 करेंगे तो दोस्तों फीचर फ़ोन से आपका पेमेंट वगैरह होगा, लेकिन हल्के फ़ोन के लिए जो दोस्तों सात हज़ार आठ हज़ार का रेंज में एंड्रॉयड फ़ोन आता है, वो यूपीआई पेमेंट वाला जो ऐप है वहाँ लैग स्टार्टर होता है, तो इसलिए दोस्तों यूपीआई ने upi lite करके एक ऐप ला दिया है जिसके मदद से आप पेमेंट वगैरह कर सकते हैं। इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है, बस फंक्शन वहां पर थोड़ा कम मिलेगा। आपकी जो भी राय है कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं, अगर आप लैपटॉप लेना चाह रहे हैं तो दोस्तों पंद्रह सोलह दिन रुक और रुक जाइए। वहां पर दोस्तों क्या होगा कि आज लॉन्च हो चुका है lenovo का think book 14 plus और 16 प्लस। ये दो दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त और अमेजिंग है। 63,000 से ये दोस्तों स्टार्ट होता है। कोर I three, I seven और आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर के साथ आता है। एस एस डी वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है। आपकी जो भी राय है आप दोस्तों इसके लिए रुके हैं। वैसे दोस्तों lenovo का जो लैपटॉप होता है काफ़ी ज़बरदस्त होता है। मैं सन 2012 में ख़रीदा था और अभी दोस्तों 2022 चल रहा है और अभी भी मक्खन के जैसा चल रहा है। मेरा सारा वीडियो एडिटिंग वगैरह उसी में होता है और आप देख सकते हैं कि ये जो वीडियो आप देख रहे हैं फोर के पे देख रहे हैं, फोर के रेजोल्यूशन तक का जाता है। बस आपका फ़ोन जो है सपोर्ट करना चाहिए। चलिए दोस्तों बात करते हैं आप सैमसंग की। सैमसंग गैलेक्सी A53 का इंडियन प्राइस दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि पैंतीस हज़ार रुपये होने वाला है। मुझे भी ऐसा लग रहा है, आपको लग रहा है, कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं सैमसंग की अगली खबर की। तो दोस्तों सैमसंग फाइव एन एम technology पे और भी ज़्यादा इसको एनहेंस करके एक चिप लाने वाला है दोस्तों। ऐसे उनका एक्सोनॉस टू वन डबल जीरो है, लेकिन वो दोस्तों बोल रहा है कि अभी हम थ्री एन एम में नहीं जाएंगे, फाइव एन एम को बहुत ही ज़्यादा और भी टेस्ट करेंगे और एनहेंस करके एक दोस्तों चिप आने वाला है जो दोस्तों जनरेशन वन से भी ज़्यादा फास्ट होगा, इस तरह का कहना है सैमसंग का। आपकी जो भी राय है अपनी राय ज़रूर दीजिए कमेंट में। वहीं दोस्तों बात करते हैं सैमसंग की अगली खबर की। तो दोस्तों सैमसंग का एक प्रोजेक्टर आने वाला है जो बहुत ही क्यूट सा दिख रहा है, लेकिन प्राइस क्यूट नहीं है दोस्तों। आपकी जो भी राय है, आप दोस्तों वेट कर रहे हैं प्रोजेक्टर वगैरह के लिए या यूज़ किए हैं कभी या मूवी वगैरह देखे हैं, कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिए। चलिए दोस्तों बात करते हैं अब ओप्पो की। ओप्पो का के टेन एस की सारी स्पेसिफिकेशन बाहर आ गई है। सबसे पहले दोस्तों इसका प्रोसेसर स्नैपड्रैगन सिक्स एट्टी का प्रोसेसर देखने को मिलेगा दोस्तों। बात करते हैं इसके कैमरे की। 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलेगा दोस्तों। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, 5000 मिली एम्पियर आवर की battery, USB type C fast charging के साथ ये देखने को मिलेगा। लेकिन इसका जो display होगा आईपीएस पैनल इसमें देखने को मिलेगा और ये अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में तो अब आना ही चाहिए, अगर उससे ऊपर जाएगा तो दोस्तों कौन लेगा। वही दोस्तों ओप्पो की अगली खबर यह है कि ओप्पो दोस्तों एक बैटरी technology पे काम कर रहा है। देखिए दोस्तों यहाँ पर बात थोड़ा सा समझिए कि आपका जो बैटरी होता है वो हज़ार साइकिल के बाद एक परसेंट घट जाता है, मतलब पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी है और हज़ार बार आप चार्ज किए उसको तो दोस्तों एक साइकिल कंप्लीट हो जाता है, जिसके हिसाब से दोस्तों आपका जो बैटरी कैपेसिटी फिर रह जाता है चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे एम ए एच। तो ये चीज़ आप समझ गए। तो ये जो है दोस्तों इसको बढ़ाकर ओप्पो करने वाला है सोलह सौ रिसाइकल। मतलब दोस्तों 1000 में ये कंप्लीट होता था साइकिल, तो दोस्तों अब 1600 में कंप्लीट होगा। और इसके इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बायोटिक को दोस्तों अलग-अलग रखा जाएगा, जिसके हिसाब से ये जब जुड़ेंगे तो आपका बैटरी चार्ज हो जाएगा, जैसे होता है नॉर्मल। लेकिन दोस्तों इसको अलग-अलग बॉक्स में रखा जाएगा। इस तरह का दोस्तों बैटरी बनाने वाला है ओप्पो। मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट में दोस्तों ओप्पो कितना ज़्यादा खर्चा करता है आप खुद ही देख लीजिए। आपको क्या लगता है ये technology आपको कैसा लगा? वैसे बात समझ में आया, हमें भी नहीं आया, कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं moto g30 की। इसमें Android 12 का अपडेट आ चुका है, अगर आपके पास है तो जाकर अपडेट करिए और video को लाइक कर दीजिए दोस्तों। लाइक आप लोग बहुत ही कम कर रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि इस तरह का इंटरेस्टिंग video आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों बात करते हैं realme Gt neo 3 की। तो दोस्तों इसका display का कुछ इन्फॉर्मेशन बाहर आया है, जिसमें दोस्तों इसमें 1000 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिलेगा, पंच होल display के साथ होगा जो सेंटर होगा। और वहीं दोस्तों इसमें वीसी कूलिंग चेंबर देखने को मिलेगा जो दोस्तों फोन को हीट नहीं करेगा, क्योंकि डायमेंसिटी 8100 का इसमें प्रोसेसर होगा, तो हीट कितना होगा वो तो आप दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइए। वैसे आप इस फोन के लिए इंटरेस्टेड रखते हैं वो भी दोस्तों जरूर बताइए। चलिए दोस्तों बात करते हैं अब लास्ट न्यूज़ की और आखिरी न्यूज़ की। तो दोस्तों Redmi का K50 सीरीज जो है दोस्तों Google Play कंसोल में लिस्ट हो गया है। बहुत ही जल्दी ग्लोबली मार्केट में Poco F4 GT वगैरह के नाम से दोस्तों हमें देखने को मिलेगा। आप वेट कर रहे हैं इस फोन के लिए, कमेंट में अपनी राय जरूर। तो दोस्तों tech news होती है खत्म। उम्मीद है दोस्तों पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, नया मेहमान है तो चैनल का सब्सक्राइब करिए। और दोस्तों MIUI 13 इंस्टॉल करना चाह रहे हैं Redmi Note 10 Pro पे दोस्तों उसका video दिखता होगा नीचे, जाइए क्लिक करिए और देख लीजिए और इंस्टॉल करिए। और क्या प्रॉब्लम है वो भी दोस्तों आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। और कर दोस्तों हैशटैग आस्क रज़ा आएगा तो जल्द से जल्द सवाल करिए, आपके कीमती सवालों का हमें रहता है इंतजार, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में।